सोसाइटी फॉर ऑलराउंड डेवलपमेंट की एक प्रस्तुति।
भाग, घटा की समझ। बराबर बराबर बांटने की समझ। समूहीकरण की समझ। एक ही संख्या को बार बार घटाने की समझ। रानी ने पाँच सेबों में से एक सेब ले लिया। बताइए कितने सेब बचे? चार सेब। नौ सेबों में से चुनमुन ने तीन सेब ले लिए। बताइए बड़ी टोकरी में कितने सेब बचे? छह सेब। एक पेड़ पर आठ चिड़िया बैठी थीं। उनमें से दो चिड़िया उड़ गईं। बताइए अब कितनी चिड़िया बची? छह चिड़िया। बराबर बराबर बांटने की समझ। पिंकी और आमिर में छह सेब बराबर बराबर बांटना है। बताइए दोनों को कितने सेब मिलेंगे? दोनों को तीन सेब मिलेंगे। क्या आप बता सकते हैं कि डाल पर लगे सेबों में कितने लाल और कितने पीले सेब हैं? क्या ये बराबर हैं? क्या लाल रंग और पीले रंग के सेबों की संख्या बराबर है? लाल रंग सात, पीला रंग सात। हाँ, दोनों टोकरियों में सेब बराबर है। समूहीकरण। चिड़ियों को घोंसलों में बराबर बराबर के समूह में बांटिए। पंद्रह चिड़िया तीन घोंसलों में बराबर बराबर बैठी तो प्रत्येक घोंसले में पाँच चिड़िया बैठी। दिए गए समूहों को देखिए और बताइए कि किस समूह में बराबर का बंटवारा है और किसमें नहीं। सही, गलत, सही। एक ही संख्या को बार बार घटाने की समझ। रवि, जया और जॉन में बराबर बराबर पेंसिलों को बांटना है। पता लगाते हैं कि प्रत्येक को कितनी पेंसिलें मिलेंगी। कुल छह पेंसिलें हैं, तीनों को बराबर बराबर बांटना है।
प्रत्येक को दो पेंसिलें मिली। इसका मतलब है पेंसिलों की कुल संख्या छह, जिनमें बांटना है उनकी संख्या तीन। बंटवारे के बाद प्रत्येक को मिली दो पेंसिलें। हम कह सकते हैं छह पेंसिलों को तीन बार बांटा गया, फिर दोबारा तीन बार बांटा गया। हम कह सकते हैं कि छह से तीन तीन के दो समूह बन सकते हैं। छह में से तीन को दो बार घटाया जा सकता है। धन्यवाद।